आप सभी के लिए प्रेग्निसी से रिलेटिट वीडियो ले के आयूं आज में आपको फाइव ऐसी एक्सेस बताने वाली हूँ जिसको करके आप अपने बैक के पेंट से छुटकारा पा सकते प्रेग्निसी के दोरान बैक पे काफी ज्यादा पेंट रहता है और शेवन तक आते आते हो बैक पेंट काफी जादा बढ़ जाता है तो गाइस आप मेरी इन 5 इज एक्सेसाईज को रेगुलर फॉलो कर लिए आपका जो पेंट है चाहे हो लुवर बैक का हो या अपर बैक ता आपको पेंट से छुटकारा मिल जाएगा तो गाइस अपने ट दोनों हेंड्स को 1st राइट साइड बैंड करना है अपनी अपर बॉड़ी को भी राइट साइड बैंड करने जितना आप कंपर टेबल रहो उतने आपको डाउन साइड जाना है सेम लेप साइड इसको आपको 10 तक करना है और रिलाणक्स हिसी ताही किसे फुर्स एक्सिसाइज यहां पे अब महीं नेक्स आइज साइज स्बसे पहले आपको लगतना है या अपने राइट हिंड के परके हिंड होाई तो बेक्षाइड 10 times पर करना है then relax इसी तरह के से ये exercise भी यहाँ पर complete होती है अब हो अपनी next size start करते है सबसे पहले आपको अपने दोनों legs के लिए को bend करके दोनों hands को straight करके flow पर रखना है यहाँ अपने दोनों legs के बीच में gap maintain करके रखना है तरह आपको अपने body को back side लेके जाना है अपनी upper body को down time अपने दोनों legs को open करके रखना है इसको only 10 times तक करना है इसी तरह के से ये exercise भी यहाँ पर complete होती है अब हो अपनी next size start करते सेम आपको अपने दोनों hands को और अपने दोनों leg skinny को बैर्ण करके flow पे रखना है परस्थ आपको अपनी neck को upside लेके जाना है और हिप को भी upside उठाना है then down जब आप neck को downside करेंगे तो आपको अपने upper body को upside लेके जाना है इसको भी only 10 times तर करना है इसी तरह के से एक्साइज में हाँ पे complete होती है अब आपनी neck side start करते हैं सब तो पहले आपको अपने right leg की नी को bend करके रखना है दोनों hands को आपको straight करके flow पे रखना है then upper body को downside लेके जाना है then इसी position में रहके आपको अपनी body को 10 seconds तक hold करके रखना है then same other side other side भी आपको 10 seconds तक hold करके रखना है इसी तरी किते ये exercise में यहां पर complete होती है guys आज जो मैंने आपको 5 exercises बताई है back pain के छुटकारा पाने के लिए I hope कि आपको मेरी 5 exercises सारी अच्छी से समझ में आई होगी अगर कुछ doubt है या कुछ किया नहीं हुआ है तो आप मुझे comments box पर लिक कर सकते हैं मैं आपके doubts को अपने आने वाले के सिभी वीडियो में जरू क्लिया करने की कोशिश करूँगी आज के लिए इतना ही अब मैं आपसे अपनी next वीडियो में आने की new exercise के साथ मिलूँगी अभे के लिए बाई बाई